दोस्तों, वो कहावत है ना कि अहंकार व्यक्ति को अंधा कर देता है और ऐसा ही हाल होने वाला है अजरबैजान का, क्योंकि पिछले साल इन्होंने अर्मेनिया के खिलाफ एक छोटी सी लड़ाई को जीत लिया था और नागोर्नो काराबाख की जो एक बड़ी जमीन है उसके ऊपर कब्जा कर लिया, तो अजरबैजान अपने आप को इलाके का छोटा मोटा डॉन समझने लगा है, जिसके चक्कर में इन्होंने ना सिर्फ भारत और अर्मेनिया की दोस्ती को टारगेट करते हुए पाकिस्तान को कश्मीर के मुद्दे के ऊपर खुला समर्थन दिया, साथ में अर्मेनिया के खिलाफ जाकर और भारत के खिलाफ जाकर जो अजरबैजान के राष्ट्रपति हैं उन्होंने यहां तक बोल दिया था पाकिस्तान में कि भारत कश्मीर के ऊपर अत्याचार कर रहा है, इसको लेकर यूनाइटेड नेशन को दखल देना चाहिए। परंतु अब अजरबैजान के जो दिन हैं वो पूरे हो चुके हैं, क्योंकि अब इस मसले के अंदर ईरान भी कूद पड़ा है और ईरान का कहना है कि हम अजरबैजान को उसकी औकात दिखाकर ही मानेंगे। दरअसल आप सभी को बता दूं कि जब से नागोर्नो काराबाख की जमीन के ऊपर अजरबैजान का कब्जा हुआ है, तब से ईरान ने बार-बार यह धमकी दी है कि हम नई अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को नहीं मानेंगे जिसमें अर्मेनिया की जमीन के ऊपर अजरबैजान का कब्जा हो चुका है। यानी साफ तौर पर ईरान ने बोल दिया है कि अजरबैजान के इस अवैध कब्जे को हम नहीं मानने वाले और अब हम अर्मेनिया को हथियारों के तौर पर मजबूत करेंगे और सबसे पहले अर्मेनिया के लिए हम रशिया और यूक्रेन की लड़ाई में तबाही मचाने वाले शाहिद 136 ड्रोन को देने जा रहे हैं। जी आप सभी ने सही सुना, स्क्रीन के ऊपर आप सभी आर्टिकल देख सकते हो। इस न्यूज के आते ही अजरबैजान के पैरों तले से जमीन खिसक चुकी है, क्योंकि पहले ही भारत और फ्रांस अर्मेनिया को हथियारों के तौर पर मजबूत बना रहे हैं और अब ईरान भी बीच में कूद पड़ा है, जिससे अपने घातक और सस्ते ड्रोन शाहिद 136 से अब अजरबैजान की सेना की धज्जियां अर्मेनिया की सेना उड़ाने वाली है। फिलहाल में आप सभी को क्या लगता है और क्या अजरबैजान के साथ सही हुआ? कमेंट बॉक्स में फिर आप का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।